नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को 9 सितंबर को होने वाले G20 नेताओं के डिनर में नहीं बुलाया गया। ये डिनर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू देगी। इस पर तमिलनाडु के कांग्रेस नेता मोहन कुमार मंगलम ने कहा कि मोदी है तो मनु है। खड़गे को इसलिए नहीं बुलाया क्योंकि वे दलित हैं। वहीं छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि असहमति का सम्मान किया जाना चाहिए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मोहन कुमार मंगलम ने यह भी कहा, पीएम नरेंद्र मोदी महर्षि मनु की विरासत थामे हुए हैं। ऐसे कई इवेंट्स हुए जहां निचली जाति के नेताओं को नहीं बुलाया। पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को अयोध्या के राम मंदिर में भूमि पूजन में आमंत्रित नहीं किया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को नई संसद के उद्घाटन में नहीं बुलाया गया। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को डिनर में न बुलाया जाना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। विपक्ष की असहमति का सम्मान किया जाना चाहिए। राहुल गांधी यूरोप दौरे पर हैं। 8 सितंबर को उन्होंने ब्रसेल्स में कहा, G20 की अध्यक्षता मिलना देश के लिए अच्छी बात है। सरकार ने G20 के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे को न्योता नहीं दिया। इससे साबित होता है कि वो देश की 60% जनता का नेतृत्व करने वालों को महत्व नहीं देते हैं। ये सरकार की सोच को भी दर्शाता है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।